तो हमने क्लाश टोइल्ट के बाइलोजी के कुछ इंपोटेंट कोश्चन देखे थे उसमें ही हमारा 13 नमबर का कोश्चन है डेंगू कि डेंगू पर टिपड़ी लिखिए जो आपका कोश्चन वनेगा या आप से पूचा जाएगा डेंगू उखार क्या होता है इसका बर्ण कीजिए तो आज डेंगू उखार के बारे में जानेंगे सबसे पहले जो डेंगू उखार है हमारा वो है क्या आपको ध्यान देना है जो डेंगू उखार तो आपको ध्यान रखना है इसको दो बागों में समझ लेते हैं तो यहाँ पर डेंगू बुखार सबसे पहला पॉइंट आपको ध्यान रखना है यहाँ पर कि क्या होता है समझने की दरश्टे से आपको ध्यान रखना है यह बैक किरिया है या बायरस है ये प्रोटो जोगा के द्वारा होने वाला रोग है तो आपको द्यान रखना है, ये बिसाडू जनित रोग है अभी लिखाएंगे भी इदर, तो बिसाडू जनित रोग है पहला पॉइंट तो ये तो पहला पॉइंट आपको ध्यान रखना है ये बिसाडू जनित रोग है इसी का अगर दूसरे नाम की बात करें तो आपको ध्यान रखना है इसको और नाम से जाना जाता है और किस नाम से तो इसे कहते हैं हड़ी तोड़ बुखार अब हड़ी तोड़ना नहीं मतलब हड़ी तोड़ बुखार मतलब बोन हड़ीों में आपको जो बुखार आ जाता है तो इसका नाम होता है हड़ी तोड़ बुखार भी कहते हैं अब कौन बहाक होता है इसका तीसरा पॉइंट आप समझेंगे तो आपको ध्यान रखना है इसमें बहाग के रूप में जो डेंगू डेंगू है डेंगू बिसाडू यह डेंगू बुखार का जो बिसाडू तो आप कहोगे बहाग के रूप में बिसाडू के रूप में यहां पर लिख देते हैं बहाग अभी सौट में लिख रहा है फिर उदर लिख देंगे तो बहाक आपको ध्यान रखना है मादा एडीज मच्छड होते है तो आपको ध्यान रखना है मच्छड भी कौन सा मादा एडीज मच्छड तो आपको ये बात ध्यान रखना है इसका बहाग का काम करते है अब इसकी चौता पॉइंट आपको द्यान रखना है कि ये होता कौन से बाइरस के द्वारा है तो आपको द्यान रखना है इस रोग का बाइरस विसाडू कि कौन सा विसाडू होता है इस रोग में तो आपको दियान रखना है उस विसाडू का नाम फ्लेवी वाइरस फ्लेवी वाइरस होता है इसी को आपको दियान रखना है अर्वो वाइरस भी कह देते हैं तो अर्वो वायरस या फ्लैवी वायरस और इसलिए इसको नाम भी दिया गया है कहीं कहीं पर कहे देते हैं कि कौन सा तो आप कोगे नाम भी दे देते हैं नाम बोल देते हैं फ्लैवी वायरस या अर्वो वायरस और वो वाइरस कहते हैं तो यह आपको द्यान रखना है कि किसे कहते हैं तो आप कहोगे जो बिसाडू होता है डेवू उत्पन करता है इनको आप लिख भी सकते हो point wise यहाँ पर जैसे आप पहला point लिख सकते हो यह एक बिसाडू जनित रोग है बिसाडू जनित रोग होता है अब इसका मतलब क्या है बिसाडू जनित मतलब बिसाडू के द्वारा होने वाला रोग है बैक किरिया के द्वारा नहीं होगा दूसरा point आप लिख सकते हो इसी में इसे हड़ी तोड़ वुखार भी कहते है वुखार भी कहते है तीसरा point आप इसमें लिख सकते हो डेंगू वुखार जो डेंगू वुखार है की बहाग मादा एडीज मच्छ होती है मतलब इसको फैलाने का काम कौन करेगी मादा एडीज मच्छा चौथा पॉइंट आप लिख सकते हो इस रोग का बिसाडू इस रोग का बिसाडू कौन सा है तो बिसाडू वाइरस के द्वारा तो उसका नाम आपको ध्यान रखना है फ्लेवी वाइरस होता है तो इस रोग का बिसाडू फ्लेवी वाइरस होता है आपको ध्यान रखना है या अर्वो वाइरस तो इसलिए इसे कहते हैं कभी कभी इसलिए इसे फ्लेवी वाइरस भी कहते हैं या अर्वो वाइरस भी कहते हैं कहते हैं ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि ये फ्लेवी वाइरस क्या है ये एक कुल फैमली होती है उससे लिए गया है फ्लेवी वाइरस तो उसके सदस्य है इसलिए इसका नाम भी पढ़ जाता है फ्लेवी वाइरस के नाम पर फिर पांच माँ पाइंट आपको ध्यान रखना है इसी के अंदर जो डेंगू उखार है उसकी चार से पांच स्ट्रेंड पाई जाती है कितनी चार से आपको होगे पांच स्ट्रेंड पाई जाती है पांच स्ट्रेंड आपको देखने को मिलेंगे मतलब चार से पांच परकार का आपको डेंगू उखार मिलेगा तो कौन कौन सा तो आपको दियान रखना है जैसे जिने किरम सा क्या क्या कहते हैं D, E, N, B, First D, E, N, B, Second D, E, N, B, Third D, E, N, B, Fourth ये डेंगू के प्रिकार हैं स्टेंज सा तो आप लिख सकते हों यहाँ पर पांच माँ पॉइंट डेंगू बुखार की चार से पांच स्टेंज सोती हैं जिने क्रम सा क्रम सा D, E, N, B, First D, E, N, B, Second D, E, N, V, Third और D, E, N, V, Fourth कहते हैं कहते हैं तो आपको दियान है मतलब ये इसके प्रिकार हैं डेंगू फेलाने वाले अब मालो किसी ब्यक्ति को आपको दियान रखना है किसी ब्यक्ति के सरीर में जो ब्यक्ति है उसको एक स्टेंज इन में से चार प्रिकार हैं इन में से ये वाला मालो हो गया इस ब्यक्ति को देंगू हो गया इस प्रिकार का तो इस पिरकार का जब डेंगू होगा इस ब्यक्टी को तो उसकी सरीर के अंदर क्या बने होगी पिर्ती रक्षा और अब वो पिर्ती रक्षा लाइफ टैम के लिए बन जाता है दिक्सित हो जाता है इसके अंदर मालो किसी ब्यक्ती है जैसे मैं हो मुझे क्या हो गया ये डेंगू हो गया अब डेंगू होने के बाद मेरे सरीर में ये पिर्तिरक्षी लाइफ टैम के लिए बन जाएगी जब कभी भी अब ये वाला डेंगू मुझे नहीं हो सकता क्यों? क्योंकि जैसी यह हमला करेगा तो मेरे पास जो पिर्तिरक्षा है वो पहले से बिक्सित है मेरे अंदर पहले से माजूद है और वो क्या कर देगी? इसको आते ही इकल कर देगी लेकिन इसकी दूसरी स्टेन है आपको दिहान रखना है जो ये वाली हैं ये पहले से पिर्तिरक्षा बिक्सित नहीं है क्योंकि ये हमारी बॉड़ी में प्रिवेस नहीं करा तो जो प्रिवेस कर जाती है उसके लिए आपकी इम्यून सिस्टम है प्रितिरक्षी तंत्र है एंटी वाड़ी बना लेती है लेकिन यहाँ पर यह वाली के लिए तो बना ली इसने क्योंकि एक बार हो गया लेकिन यह नहीं है तो यह बिक्सित नहीं कर पाती है पिर्तिरक्षण इनका यह बिक्सित नहीं होगी पिर्तिरक्षण इनके लिए नहीं बनेगी तो यह आपके लिए क्या है खतरनाग है तो यह खतरनाग सावित होती है आपको दियान रखना है तो यहाँ पर लेख देदे शिक्स पॉइंट यह यह इन में से कोई भी स्ट्रेंज व्यक्ति को हो जाती है तब उसे डेंगू बुखार हो जाता है मतलब इन में से कोई सावी अगर व्यक्ति के अंदर इस्टेन हो गई इस में से इतने टाइप है चार में से कोई भी व्यक्ति के अंदर प्रवेश कर गया तो उसे क्या हो जाएगा डेंगू बुखार हो जाएगा परन्तू यह जो स्ट्रेंज जो स्ट्रेंज व्यक्ति के सरीर में प्रवेश होती है बहे हमारे सरीर के अंदर सरीर के अंदर जीवन परियंत प्रती रक्षा बिक्सित हो जाती है तो जाती है तो वो प्रती रक्षा जो स्ट्रेंज व्यक्ति के सरीर में प्रिवेश होती है बहे हमारे सरीर के अंदर जीवन परियंत प्रती रक्षा बिक्सित हो जाती है मतलब वो वाली स्टेंड के लिए जो पृतिरक्षा तंत्रा है वो हमेशा जीवन भर आपको मिलेगा अब यह वैक्किरिया नहीं परंतू अधर स्टेंड के आपको यहाँ पर सात्वा पॉइंट आप लिख सकते हो लेकिन दूसरे स्टेंज का खत्रा बना रहता है मतलब दूसरे स्टेंड का अब भी खत्रा बना रहता है कि इन में से अगर कोई जागा तो फिर से डेंगु हो जागा मतलब फिर से आपको डेंगू बखार हो जागा लेकिन यह वाला नहीं कर सकता क्यों यह पृतिरक्षी लाइफ टैम तक के लिए आपकी बॉड़ी में बन गई एक पिरकार से समझ लिए यह मेडिसन दबा का काम कर रहे है मतलब यह आपकी बॉड़ी में पहले से मौजूद बन गई अब यह आएगा तो इसके लिए पहले से बैटी है पृतिरक्षी तंद्र और वो इसको मार देगी लेकिन यह आएगा अगर बॉड़ी में दूसरे स्टेंड आएगे तो क्या होगा आपकी बॉड़ी में फिर से डेंगू हो जागा अब यह डेंगू को आपको यहाँ पर देख लेते हैं सातमे पॉइंट के बाद जो डेंगू है डेंगू की लैप साइकल में धोड़ा सा तो यह मनुष को जब काटती है तो इसमें कब काटती है? आपको ध्यान रखना है मादा जो एडिज मच्छल है वो कब काटती है तो आपको ध्यान रखना है ये प्राता मुख रूप से तो आपको ध्यान रखना है मुख रूप से प्राता काल और साएंकाल के समय ये आपको ध्यान रखना है साएंकाल और प्राता काल के समय ये काटेगी और जब मनुस को काट लेगी आपको ध्यान रखना है काटती है कब काटती है तो आपको दियान रखना है साम के समय या सुबा के समय और जब मनुस को काट लेगी तो इसमें दो होश्ट होते है जो डेंगू बिसाडू होता है जेंगू बिसाडू बिसाडू प्रात्मिक होश्ट होता है या पोशद होता है तो आपको द्यान रखना है डेंगू विसाडू प्रात्मिक पोशद होता है और यहीं पर मादा बहाग मादा बहाग यह आपको द्यान रखना है दुतियक पोस्ड होता है सेकंड्री होस्ट होता है तो यह आपको द्यान रखना है कि प्राइमरी होस्ट कौन होता है आप काओगे डेंगू जो विसाडू है जिलिंगू का वायरस है उसमें प्रात्मिक होस्ट आपको द्यान रखना है वो कौन होता है तो वो काओगे आप मन मनुस है और यहां पर मादा है वो सेकंडरी वहाग है तो प्राइमरी वहाग मनुस हो गया पोसत हो गया प्राइमरी होस्ट और सेकंडरी होस्ट कौन हो गई मादा वहाग हो गई अब जब देंगू आपको दियान रखना है यह काटता है तो काटने से ले करके आपको दियान जैसे मालो यहाँ पर डेंगू ने काट लिया अब काटने के बाद हमने कहा है यहाँ पर डेंगू डेंगू हो गया डेंगू बुखार डेंगू बुखार होने के साथ साथ आपको दियान रखना है डेंगू बुखार इसमें जितना समय लगता है बहां से ले करके जब तक की लक्षण ना पिरकट हों लक्षण आपको दियान रखना लक्षण पिरकट होने तक मतलब देंगू बुखार सरीर में क्या हुआ आपका देंगू बुखार आगा काट लिया और उसके ले करके आपको डेंगू बुखार से ले करके कहां तक जब तक की लख्षन पिरकट ना हो वो आपका क्या समय है वो काल क्या कहलाएगा तो आप कहोगे उसको उद्भवन काल कहलाता है क्या कहलाता है उद्भवन काल कहलाता है अब ये कितना होता है अगर कोई डेंगू मच्चड आपको काट ले तो कितना तो आपको दियान रखना है ये 7-10 दिन कभी-कभी आपको दियान रखना है ये कभी-कभी बढ़ जाता है आपको मिलेगा 10-14 दिन और कभी-कभी यहां पर 3-10 दिन भी या 7 दिन आपको देखने के लिए मिलता है तो ये आपका कभी-कभी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है दिन होते हैं तो इन दिन में आपको लक्षण देखना स्टार्ट हो जाएंगे ये होता है उद्ववन काल जो डेंगू के काटने से ले करके उसके लक्षण देखने तक वो क्या कहलाता है तो आपको उद्ववन काल कहलाता है जो सास से आप देख सकते हो 10 दिन या कभी-कभी बढ़ जाता है 10 से 14 दिन तक आपको देखने के लिए मिलते हैं तो ये था हमारा डेंगू के द्वारा होने वाला रोग कि डेंगू क्या है कौन सा वाइरस करता है उसके द्वारा होने वाला रोग